देखिए, पूरी तरह मैं तो बार बार आरोप लगाता हूं कि नीतीश कुमार जी जिस दिन भी बोलते हैं कि शराबबंदी के खिलाफ, उस दिन जनता दल यूनाइटेड का खजाना बढ़ता है, और जिस दिन बालू के खिलाफ बोलते हैं उस दिन राजद का खजाना बढ़ता है। और ये तो प्रूव हो गया कि नीतीश कुमार जी जहरीली शराब बिकवा रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, में आपके साथ अभिजीत सिंह। बिहार में शराबबंदी है और पिछले दिनों छपरा में जिस तरह से जहरीली शराब से 10 लोगों की मौत हो गई है, इसी को लेकर जो विपक्ष है यानी कि बीजेपी सरकार पर जम के बरस रही है। हाँ जी, बता दें कि बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष Samrat Choudhary ने साफ तौर पर कह दिया है कि जहरीली शराब से हुई मौतों से जिन परिजनों को मौत हुआ है, हम उनके घर जाएंगे और उनसे कहेंगे कि आप मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एफआईआर करवाएं। क्या कुछ करें Samrat Choudhary, पहले सुनिए उनकी बातों को।
देखिए, पूरी तरह मैं तो बार बार आरोप लगाता हूं कि नीतीश कुमार जी जिस दिन भी बोलते हैं कि शराबबंदी के खिलाफ, उस दिन जनता दल यूनाइटेड का खजाना बढ़ता है, और जिस दिन बालू के खिलाफ बोलते हैं उस दिन राजद का खजाना बढ़ता है। और ये तो प्रूव हो गया कि नीतीश कुमार जी जहरीली शराब बिकवा रहे हैं। मैं सीधा आरोप लगा रहा हूं कि नीतीश कुमार जी ही बिहार के लोगों को जहरीली शराब पीने के लिए मजबूर कर रहे हैं। मैं तो उनके सभी जो परिवार हैं उनसे मिलने भी जाऊंगा और उनसे आग्रह करूंगा कि नीतीश कुमार के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराइए, क्योंकि आपके परिवार को मारने वाला कोई व्यक्ति है वो नीतीश कुमार है।
तो आपने साफ तौर पर सुना Samrat Choudhary का, उनका साफ तौर पर कहना है कि हम उनके परिजनों को जाएंगे, जिन परिजनों के परिवार के व्यक्ति को मौत हुआ है उनके हम घर जाएंगे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर केस करने को लिए कहेंगे। जिस तरह से बिहार में शराबबंदी है, शराबबंदी में के कारण जहरीली शराब बिक रही है और जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हो रही है। और जिस तरह से कहें तो छपरा में 10 से 11 लोगों की मौत हो गई जहरीली शराब पीने से। इसको लेकर Samrat Choudhary काफ़ी बीजेपी जो सब है वो सरकार पर हमलावर हैं और साफ तौर पर नीतीश कुमार पर कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के संरक्षण में ही शराब बेचाया जा रहा है। और उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि नीतीश कुमार जब भी शराब के बात करते हैं तो जदयू का मुनाफा होता है, अगर बालू के बात करते हैं तो आरजेडी के मुनाफा होता है। और वो सरकार को घेर रहे हैं, घेर रहे हैं। जिस तरह से कहें तो बिहार में शराबबंदी है, शराबबंदी के कारण जहरीली जहरीली शराब बिक रहे हैं, जहरीली शराब से लोगों की मौत हो रही है। और बिहार विधान सभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और शीतकालीन सत्र में सरकार को घेरने के लिए विपक्ष पूरी तरह से तैयार है। और बीते दिनों छपरा में जिस तरह से जहरीली शराब से मौत हो गई है तो शीतकालीन सत्र में भी गहमा गहमी का माहौल बना हुआ है और शराब को जिस शराबे से मौत हुई है तो इसके लिए भी Samrat Chaudhary सरकार पर जमकर बरस रहे हैं और वो सब तरफ कहते नजर आ रहे हैं कि हम जिन परिजनों की मौत हुई है उनके घर जाएंगे और परिजनों को कहेंगे कि आप मुख्यमंत्री पर केस करें और उन्हें पर एफआईआर करवाएं कि जहरीली शराब से मौत हुई है तो मुख्यमंत्री के कारण ही मौत हुई है। अगर शराबबंदी रहती शराबबंदी रहती तो इस तरह से नई घटनाएं घटते हैं। और साफ तौर पर सरकार पर उन्होंने कहा है कि अगर नीतीश कुमार शराबबंदी के बात करते हैं तो जदयू का मुनाफा होता है, अगर बालू के बात करते हैं तो आरजेडी का मुनाफा होता है और सरकार पर जमकर बरसते दिख रहे हैं। ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहे news4Nation के साथ। नमस्कार।